हेलो दोस्तों, NTPC के बारे में वीडियो में हम बात करने वाले हैं। क्वार्टर वन के रिजल्ट्स बहुत रिसेंट में आए हुए हैं। यहां पर green energy पर एक बहुत बड़ा चेंज होने वाला है, उसको इस वीडियो में समझेंगे। पांच इंपॉर्टेंट चीजों को डिस्कस करेंगे जहां पर हम भविष्य में एक IPO भी आ सकता है उसको एनालिसिस हम करेंगे और भविष्य में बिजनेस को लेकर क्या ट्रिगर्स हैं उसको हम समझेंगे। तो देखिए, सबसे पहले NTPC की बात करते हैं। NTPC पावर या जो इलेक्ट्रिसिटी है उसको जनरेट करती है। तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के अलग-अलग तरीके हैं, जैसे कोयला या थर्मल से भी होता है, फिर रिन्यूएबल सोर्सेज से भी होता है। तो अभी आप देखेंगे मैक्सिमम थर्मल से हो रहा है, लेकिन एक उनकी सब्सिडियरी भी एक है जिसका नाम है NTPC रिन्यूएबल करके। और ऐसी बात थी, और समझ लीजिए यही वीडियो मैं 2022 में बना रहा होता, उस समय में ऐसी बात थी कि NTPC रिन्यूएबल का कुछ हिस्सा वो एक स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर्स को वो यहां पर बेचेंगे, ये ऐसा बात था। और इनफैक्ट आपने देखा भी है जो दूसरी कंपनियां जैसे टाटा पावर है, वहां पर भी कुछ जैसे मुबादला जैसे कुछ स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर्स वहां पर आए हुए हैं। यहां पर भी कुछ ऐसी ही बात चल रही थी। इनफैक्ट इस साल क्वार्टर फोर तक वही बात चल रही थी, लेकिन अभी जो क्वार्टर वन के रिजल्ट आए, अप्रैल मई जून के जो रिजल्ट आए हैं, उस समय में कंपनी ने कहा कि उन्होंने मोनिटाइजेशन करने का कोशिश किया, स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर्स के साथ बात करने का कोशिश किया, लेकिन ऐसी कोई बात में कंफर्मेशन नहीं हुआ है। और अब वो कंसीडर कर रहे हैं NTPC रिन्यूएबल, जो कि NTPC की ही सब्सिडियरी है जो green energy पर काम कर रही है, उसका IPO के बारे में अभी कंसिडरेशन है। तो अगले सिक्स मंथ से वन ईयर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, जहां पर हमको IPO के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट यहां पर इंफॉर्मेशन न्यूज जो है वो मिल सकती है। और इसको ट्रैक करना जरूरी है क्योंकि क्वार्टर वन में तो उन्होंने जस्ट कहा ही है, क्वार्टर टू में क्या बात आगे चल रही है, क्वार्टर थ्री में क्या आगे बात चल रही है, हमको क्वार्टर टू क्वार्टर हमको पता चलता रहेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट green energy और जो रिन्यूएबल का जो बिजनेस है उसको लेकर हो रहा है। अब ये देखिए, ये है पूरा इंडिया की स्टोरी, फिर उसके बाद NTPC पर आता हूं। और यहां पर क्यों green energy एक बहुत बड़ा एक मेगा थीम जैसा है, तो देखिए भारत में अगर आप देखेंगे 416 गीगावाट अभी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, किसकी? इलेक्ट्रिसिटी की। और ये फाइनेंशियल ईयर 2032 में ये 900 गीगावाट तक हो जाएगी, मतलब डबल से थोड़ा ज्यादा हो जाएगी अगले 9 साल में। लेकिन असली एक्शन आपको देखने को मिलेगा रिन्यूएबल कैपेसिटी में, जो कि अभी आप देखेंगे 172 गीगावाट है और ये बढ़कर 3 टाइम्स से ज्यादा ये बढ़ सकता है और ये 596 गीगावाट हो सकता है। और ये रिन्यूएबल एनर्जी, मतलब सोच लीजिए इंडिया में 900 गीगावाट फाइनेंशियल ईयर 32 तक अगर इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, मतलब लगभग 65% कैपेसिटी जो आएगी रिन्यूएबल से आएगी, जहां पर हाइड्रो पावर है, सोलार पावर है, ये सब विंड पावर है, ये सब एक इंपॉर्टेंट जो है भूमिका निभा सकते हैं। दूसरी चीज है, इंडिया अब डेवलप भी हो रहा है, धीरे धीरे लोगों की आय भी बढ़ रही है, तो जो डिमांड जो है पर कैपिटा कंजम्पशन जो है, जो अभी 1255 किलोवाट आवर है, ये भी बढ़ने की आने वाले दिनों में उम्मीद है, जो आप यहां पर देख सकते हैं। किलोवाट आवर अभी आप देखेंगे फाइनेंशियल ईयर 22 में 1255 किलोवाट आवर पर साल है, जो कि 3000 किलोवाट आवर पर ईयर हो सकता है 2040 तक। एनर्जी रिक्वायरमेंट भी उस हिसाब से इंडिया में बहुत ज्यादा बढ़ सकती है। तो ये सब कुछ चीजें हैं जो इंडिया में कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस हो रहे हैं जब हम पावर की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट है, ये पावर जनरेशन में NTPC कहां ठहर रहा है। तो पूरे भारत में हमने जैसे देखा ना 416 गीगावाट का इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, उसमें से 17% लगभग 71 72 गीगावाट के आसपास में NTPC ग्रुप का यहां पर इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है।
और 25% जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है वो NTPC के द्वारा हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जैसे वीडियो मैं आपको बना रहा हूं, तो सब कुछ इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रिसिटी पर। इंटरनेट बाद में आएगा, घर में पहले इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए। तो हमारे आपके घर में कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिसिटी आ रही है तो बहुत हद तक चांसेस है कि वो इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन NTPC से हुआ है, क्योंकि भारत का almost one fourth electricity generation NTPC के द्वारा हो रहा है। और यहां पर एक मेगा चेंज और एक मेगा ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है। और ये क्या भविष्य का ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है उसको समझ लेते हैं। तो देखिए ये 2022, अगेन ये पिछले साल का डेटा है, सोच लीजिए इसी समय में, सोच लीजिए मई जून जुलाई अगस्त उस समय में मैं आपके साथ बात कर रहा होता, तो NTPC का लक्ष्य था 60 गीगावाट 2032 तक ये रिन्यूएबल कैपेसिटी को ले जाने का। रिन्यूएबल कैपेसिटी का मतलब क्या है? जो भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है सोलार से, विंड से, पानी से, वो रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। अब पिछले साल उनका टोटल इंस्टॉल्ड था 2.02 गीगावाट और टोटल अगर पाइपलाइन कंस्ट्रक्शन सब कुछ मिला दे तो 11.54 गीगावाट था। ये कब की बात कर रहा हूं? 2022। अब जो लेटेस्ट डेटा आया है 2023 लेटेस्ट डेटा, पाइपलाइन और फिर इंस्टॉल्ड और सब कुछ अगर आप मिला ले तो ये 20 गीगावाट हो गया है। देखिए पिछले साल कितना था? 11.54 गीगावाट। पिछले साल इंस्टॉल कितना किया था? 2 गीगावाट के आसपास। अभी आप देखेंगे 3.3 गीगावाट उन्होंने इंस्टॉल कर दिया है। पिछले साल अंडर कंस्ट्रक्शन कितना था? 4 गीगावाट के आसपास। अभी आप देखेंगे अंडर कंस्ट्रक्शन लगभग 6 गीगावाट के आसपास, लगभग 6 गीगावाट के आसपास ये अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो हम देख पा रहे हैं कि यहां पर धीरे धीरे करके वो अपनी कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं और टारगेट उन्होंने वही रखा है 60 गीगावाट 2032 का। नेक्स्ट है भविष्य की एक और थीम है ग्रीन हाइड्रोजन, और इस पर उन्होंने पायलट भी शुरू किए हैं। जैसे पीएनजी गैस के साथ उन्होंने प्रोजेक्ट कमीशन किया है गुजरात में, दिल्ली में उन्होंने मोबिलिटी प्रोजेक्ट पर वो काम कर रहे हैं, फिर उसके साथ साथ विशाखापट्टनम में ग्रीन हाइड्रोजन हब को वो कॉन्सेप्चुलाइज कर रहे हैं, क्योंकि ये अभी पायलट प्रोजेक्ट में ही है ग्रीन हाइड्रोजन। भविष्य की मेगा थीम हो सकती है, लेकिन अभी ग्रीन हाइड्रोजन एक बहुत ही छोटे स्टेज में है और NTPC यहां पर एग्रेसिवली काम भी कर रही है। नेक्स्ट है कैसे रिजल्ट आए हैं जब हम NTPC की बात कर रहे हैं। तो देखिए फाइनेंशियल ईयर 23 की अगर मैं बात करता हूं, जो कि मार्च में खत्म हुआ, मतलब अप्रैल 2022 से मार्च 2023 तक उन्होंने प्रॉफिट 17,197 करोड़ का किया था। तो कंपनी प्रॉफिट तो कर रही है। अब क्वार्टर वन जो रिजल्ट आए हैं अप्रैल से जून के बीच में, आप देखिए रेवेन्यू उन्होंने किया है 39,122 करोड़ का, जो कि पिछले साल के रेवेन्यू से 2% यहां पर कम है। प्रॉफिट्स की जब हम बात करते हैं, जो कि बॉटम लाइन है, 4,066 करोड़ का प्रॉफिट किया है, जो कि पिछले साल के प्रॉफिट से 9% ज्यादा है। और प्रॉफिट होने का एक बहुत बड़ा रीजन है, जैसे पिछले साल फ्यूल के कॉस्ट, कोयला है, ये सब जो क्रूड, ये सब के हमने देखा था ना प्राइस बढ़े हुए थे, लेकिन इस साल उतना जो है प्राइस थोड़ा सा कम है कंपेरेटिवली, तो इसीलिए प्रॉफिट में भी यहाँ पर एक अच्छा यहाँ पर हमको योगदान जो है NTPC के द्वारा देखने को मिल रहा है। अब भविष्य में क्या चीजें देखनी है, टैरिफ इंपॉर्टेंट है, भले ही उनका किस हिसाब से रिन्यूएबल पर प्लान होता रहे, 130 गीगावाट का उनका प्लान है 2032 तक, 60 गीगावाट रिन्यूएबल का ही सिर्फ यहाँ पर प्लान है, लेकिन किस तरीके से यहाँ पर टैरिफ होता है वो देखना है। फिर renewable energy का जो प्लान है उसका क्या मोनिटाइजेशन या जो IPO के ऊपर वो क्या बोल रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है देखना। Renewable energy पर क्या IPO पर क्या नया ला रहे हैं, ये आने वाले एटलीस्ट 6 से 9 महीने 12 महीने में ये इंपॉर्टेंट रहेगा देखने का। फिर हमने देखा उनकी पाइपलाइन बहुत मजबूत है और हमने देखा कि उन्होंने एग्जीक्यूट भी किया है। अब वो किस हिसाब से अगले 3-4 सालों में बुक को एग्जीक्यूट करते हैं, क्योंकि रिन्यूएबल एक मेगा थीम है, वो जरूरी है देखना कि वो कैसे एग्जीक्यूशन यहाँ पर कर रहे हैं। क्योंकि अभी आप देख रहे हैं 73 गीगावाट का उनका टोटल कैपेसिटी है, अगले 10 साल में 130 गीगावाट, मतलब इतने साल में जितना उन्होंने काम किया है अगले 9-10 साल में बहुत बड़ा काम वो यहाँ पर करने वाले हैं। तो कितना यहाँ पर एग्जीक्यूट कर पाते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा देखना। और एक और उनके लिए जो पॉजिटिव है वो ये है कि चूंकि उनकी रेटिंग मजबूत है, ट्रिपल ए की है रेटिंग, और तो वो जो डेट है या जो लोन है बहुत ही कम प्राइस में वो रेज कर सकते हैं और वो उनके लिए एक एडवांटेज हो सकता है। तो ओवरऑल एक मेगा थीम में कंपनी है, यहाँ पर हम NTPC की बात कर रहे हैं। यहाँ पर हमने बिजनेस को समझने की कोशिश की और सोलार पर किस हिसाब से ट्रांसफॉर्म हो रहा है हमारा देश उसको समझने की कोशिश की। NTPC यहाँ पर क्या कर रहा है उसको हमने थोड़ा डीप में जानने की कोशिश की है। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। आने वाले टाइम में इंपॉर्टेंट रहेगा कि कैसा यहाँ पर एग्जीक्यूशन होता है। दूसरी चीज है कि गवर्नमेंट का भी यहाँ पर रेगुलेशन यहाँ पर रहता है, रेगुलेटेड सेक्टर है पावर सेक्टर, तो ये भी रिस्क जो है वो भी हमेशा ध्यान में रखनी है, क्योंकि इससे कुछ डायरेक्शंस जो है वो चेंज भी हो सकते हैं। तो आने वाला टाइम बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा जब हम NTPC की बात कर रहे हैं। वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।